भक्तों, चाहे कुछ भी हो जाए, धनतेरस और दीपावली पर घर में कभी भी ऐसा भोजन न बनाएं। पूरा घर परिवार बर्बाद हो जाता है। साथ ही जानिए धनतेरस और दीपावली पर क्या खाना चाहिए ताकि भगवान धन्वंतरी की कृपा आपके जीवन में बनी रहे, मां लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त हो और दीपावली पर ये सात गलतियां भूलकर भी न करें, वरना कंगाल होते देर नहीं लगेगी। धनतेरस का महापर्व भगवान धन्वंतरी को और दिवाली का महापर्व मां लक्ष्मी और भगवान गणेश को समर्पित है। हिंदू धर्म में अगर दीपावली पर घर में दिया जलाकर मां लक्ष्मी की पूजा नहीं की गई तो समझिए आपने धन को ठुकरा दिया। इस समय घरों को दीपों से सजाया जाता है। भक्तों, सबसे पहले ये जान लें कि दीपावली पर धनतेरस कब है। इस साल धनतेरस की तिथि 19 अक्टूबर मंगलवार को सुबह दस बजकर बत्तीस मिनट पर शुरू होगी और 30 अक्टूबर को दोपहर एक बजकर पंद्रह मिनट पर इसका समापन होगा। ऐसे में उदया तिथि के अनुसार धनतेरस का त्योहार 29 अक्टूबर 2024 को मनाया जाएगा। दिवाली हमेशा कार्तिक अमावस्या की रात में मनाई जाती है। दीपोत्सव हमेशा रात में मनाया जाता है। इस साल कार्तिक अमावस्या 31 अक्टूबर को दिन में होगा, 40 मिनट से लग रही है। दीपावली के त्योहार के दौरान रात में अमावस्या होना जरूरी है। अमावस्या तिथि 1 नवंबर की रात को समाप्त होगी। साथ ही इसमें उदया तिथि की मान्यता नहीं होती है, इसीलिए इस साल दीपावली 31 अक्टूबर को मनाई जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अगर धनतेरस पर सिर्फ दो टुकड़े धनिया लाकर किसी गमले में लगाया जाए तो इसे बहुत ही शुभ और मंगलकारी माना जाता है। इससे भगवान धन्वंतरी की कृपा प्राप्त होती है। धनिया को स्वयं भगवान धन्वंतरी का प्रतीक माना जाता है। घर में उगा हुआ धनिया पूरे परिवार को खाना चाहिए। इससे जीवन में कभी भी पैसों की कमी नहीं होगी। इस हरे धनिये को खाते ही आपके घर में धन और समृद्धि बनी रहेगी। लेकिन याद रहे, धनतेरस पर लाया गया धनिया और गमले में उगा हुआ धनिया कभी किसी दूसरे व्यक्ति को नहीं देना चाहिए। इसे परिवार के हर सदस्य को खाना चाहिए। धनिया की कीमत सिर्फ एक रुपया है। आपको ऐसा जरूर करना चाहिए। खासकर धनतेरस पर घर में धनिया उगाना और लाना सौभाग्य लेकर आता है। दोस्तों, धनतेरस पर हम भी इसे अपने घर जरूर लाते हैं। इसे बहुत ही शुभ माना जाता है। भक्तों, आगे बढ़ने से पहले हम आपसे विनती करते हैं कि वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी लिखें, ताकि मां लक्ष्मी की कृपा आप और आपके परिवार पर हमेशा बनी रहे। भक्तों, क्या आप जानते हैं वो कौन सी चीज है जो आपको धनतेरस और दिवाली पर जरूर खानी चाहिए? कुछ ऐसी चीजें भी हैं जिन्हें धनतेरस और दिवाली पर भूलकर भी घर में नहीं बनाना चाहिए। आइए जानते हैं उनके बारे में। दोस्तों, धनतेरस और दिवाली की पूजा में आप शरीफा जरूर लाएं। भगवान धन्वंतरी को पांच तरह के फल चढ़ाने चाहिए। आप अपनी इच्छा अनुसार फल ला सकते हैं, लेकिन सेब, कस्टर्ड एप्पल यानी सीता फल, केला आदि होना चाहिए।
आप किसी भी पांच रंगों के फल ले सकते हैं, लेकिन भगवान धन्वंतरी और देवी लक्ष्मी को कभी भी नाशपाती नहीं चढ़ाएं। शास्त्रों के अनुसार जो व्यक्ति धनतेरस और दिवाली जैसे विशेष त्योहारों पर सीताफल खाता है, उसके जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होती है। सीताफल पर देवी लक्ष्मी की कृपा होती है, इसमें देवी सीता का आशीर्वाद होता है। आपको सीताफल जरूर खरीदना चाहिए। दीपावली के दिन देवी लक्ष्मी को गन्ना अर्पित करें। इसे बहुत ही शुभ और भाग्यशाली माना जाता है। अगर आप इस दिन गन्ना खाते हैं तो आपके जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होगी। दीपावली के दिन देवी लक्ष्मी को पांच रंग की मिठाई अर्पित करें। दीपावली के दिन देवी लक्ष्मी को मखाने जरूर अर्पित करें। जिस तरह देवी लक्ष्मी समुद्र से उत्पन्न हुई थीं, उसी तरह मखाने भी पानी से उत्पन्न हुए हैं। मखाने कमल के पौधे में भी पाए जाते हैं। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार कमल के फूल और मखाने को बहुत ही शुभ माना जाता है। खासकर मखानों की खीर बनाकर देवी लक्ष्मी को भोग लगाने से घर में धन धान्य का भंडार भरा रहता है। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार जो व्यक्ति दीपावली की पूजा में भगवान गणेश को दूर्वा घास अर्पित करता है, उसे कोई भी गरीब नहीं बना सकता। ऐसा व्यक्ति स्वयं धनवान बन जाता है। इस दिन दूर्वा घास को प्रसाद के रूप में लाकर पूरे परिवार को खिलाना चाहिए। भगवान गणेश की कृपा आपके परिवार पर सदैव बनी रहेगी। जो व्यक्ति दीपावली के दिन माता लक्ष्मी को खीर का भोग लगाता है, उसकी कुंडली में सौभाग्य का वास होता है। लोग सभी संकटों से मुक्त हो जाते हैं और उस व्यक्ति की लॉटरी लग जाती है और उसे अमीर बनने से कोई नहीं रोक सकता। इसे माता रानी को भोग लगाएं और पूरे परिवार को प्रसाद के रूप में खिलाएं। इससे बंद किस्मत के ताले खुल जाते हैं। उसके जीवन में धन, समृद्धि और विलासिता हमेशा बनी रहती है। इस दिन खीर का भोग लगाने से माता लक्ष्मी आपको सच्चे मन से आशीर्वाद देती है। माता बहुत प्रसन्न होती हैं। भक्तों, क्या आप जानते हैं कि वह कौन सी चीज है जो धनतेरस और दीपावली के दिन घर में कभी नहीं बनानी चाहिए, अन्यथा पूरा घर बर्बाद हो जाएगा। किसी भी व्यक्ति को ऐसा भोजन नहीं करना चाहिए। अगर घर में ऐसा भोजन बनता है तो माता लक्ष्मी घर से चली जाती हैं और भगवान धन्वंतरी नाराज हो जाते हैं। बता दें कि धार्मिक शास्त्रों के अनुसार धनतेरस और दीपावली के दिन कभी भी लहसुन और प्याज वाला भोजन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस दिन भगवान धन्वंतरी और माता लक्ष्मी की पूजा का विधान है। इस दिन जो भी व्यक्ति लहसुन और प्याज वाला भोजन करता है, उसके घर में हमेशा राहु और केतु का वास होता है। भगवान शनि भी नाराज हो जाते हैं। और अगर घर में राहु और केतु का वास होता है तो माता लक्ष्मी और भगवान धन्वंतरी की कृपा कभी नहीं रहती है। और आपको इस बात का हमेशा ध्यान रखना चाहिए। वेदों के अनुसार राहु और केतु का जन्म भी धनतेरस के दिन हुआ था और उनके मुंह की लार से जो पौधे पैदा हुए वो हैं लहसुन और प्याज। जो भी व्यक्ति धनतेरस और दीपावली के दिन लहसुन और प्याज का सेवन करता है, उसके घर में राहु और केतु हमेशा के लिए वास कर जाते हैं। वो दरिद्र और बर्बाद हो जाता है।
इसलिए इस समय भूलकर भी ऐसा भोजन न करें। आप इसे अन्य दिनों में खा सकते हैं, लेकिन धनतेरस और दीपावली के दिन लहसुन और प्याज न खाएं। छोटे बच्चे अक्सर ये गलती करते हैं। वो अक्सर बाजार से पैक किया हुआ खाना खा लेते हैं या फिर चिप्स, कुरकुरे आदि खा लेते हैं जिसमें लहसुन और प्याज होता है। इसलिए कम से कम धनतेरस और दीपावली के दिन तो इन चीजों से दूर ही रहें। दोस्तों, आप खुद ही सोचिए कि आप अपने घर में राहु और केतु को बुलाएंगे या फिर धनतेरस और दीपावली के दिन खास तौर पर भगवान धन्वंतरी और माता लक्ष्मी को। इसलिए जानबूझकर अपने घर को बर्बाद न करें। बाकी आपकी मर्जी। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार ऐसा माना जाता है कि भगवान धन्वंतरी की कृपा पाने के लिए इस दिन घर में पीले रंग की चीजें जरूर बनानी चाहिए, जैसे खड़ी पकौड़ा, पीले चावल, पीला हलवा, पीली खीर आदि जरूर बनानी चाहिए, क्योंकि इस दिन पीले रंग को स्वर्ण माना जाता है और इसे सोने चांदी के बराबर माना जाता है। भगवान धन्वंतरी को पीला रंग बहुत प्रिय है, उन्हें पीली चीजें बहुत प्रिय हैं। इस दिन पीली चीजें जरूर खानी चाहिए, पीला रंग पहनना चाहिए। भगवान धन्वंतरी पीले रंग की ओर आकर्षित होते हैं। ऐसे में देवी लक्ष्मी भी आपके घर में अपना स्थायी निवास बना लेंगी। भक्तों, ऐसा माना जाता है कि धनतेरस और दीपावली जैसे त्योहार कभी भी कर्ज लेकर नहीं मनाने चाहिए। जो व्यक्ति कर्ज लेकर दीपावली का त्योहार मनाता है उसके घर में और कर्ज हो जाता है। शास्त्रों में उल्लेख है कि जो सच्चे मन से माता रानी को पुकारता है उसके घर में देवी लक्ष्मी वास करती हैं। देवी लक्ष्मी सिक्के के एक टुकड़े से भी प्रसन्न हो जाती हैं। बस आपके मन में सच्ची आस्था होनी चाहिए। अगर आप सच्चे मन से पूजा पाठ करते हैं तो आपके लिए चंद सिक्के हीरे के समान हैं। अगर आपके मन में सच्ची श्रद्धा नहीं है तो आपके करोड़ों रुपए भी बेकार हैं। लक्ष्मी जी सच्ची श्रद्धा की भूखी हैं, सच्चे प्यार की भूखी हैं, आपके धन की नहीं। भगवान भी कहते हैं कि धार्मिक यात्रा, धार्मिक पूजा, अनुष्ठान, कोई भी त्योहार कर्ज लेकर मनाना चाहिए। त्योहार नहीं मनाने चाहिए, इसके विपरीत इससे जीवन में दोष आते हैं। मित्रों, दीपावली और धनतेरस की रात को ये सात गलतियां कभी नहीं करनी चाहिए। आइए जानते हैं। दीपावली की रात को मांस मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। इस दिन पत्नी से दूरी बनाकर रखनी चाहिए। लहसुन प्याज से बनी चीजें नहीं खानी चाहिए। विवाहित महिला को बाल नहीं धोने चाहिए, इसलिए एक दिन पहले बाल धो लें। दीपावली पर कोई भी धार्मिक वस्तु किसी दूसरे व्यक्ति को नहीं देनी चाहिए, इससे लक्ष्मी जी नाराज होती हैं। दीपावली पर घर में झाड़ू लाई जाती है। धनतेरस पर घर में झाड़ू लाई जाती है, कभी किसी को दी नहीं जाती। ऐसा दुष्ट काम कोई अंधा व्यक्ति भी नहीं करता। अपने घर का झाड़ू कभी किसी को मत देना।
दीपावली पर बड़ों का सम्मान अवश्य करें। इस दिन बड़ों के पैर अवश्य छूने चाहिए। देवी लक्ष्मी स्वयं स्त्री स्वरूप हैं, इसलिए इस दिन किसी स्त्री का अपमान नहीं करना चाहिए, क्योंकि स्त्री को लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। दीपावली पर चुगली आदि नहीं करनी चाहिए, किसी की बुराई नहीं करनी चाहिए। इसलिए पैसों का लेन देन न करें, कर्ज न लें या उधार न लें। दीपावली पर अगर कोई व्यक्ति आपके दरवाजे पर कुछ मांगने आए तो उसे मना न करें। हो सकता है वह व्यक्ति स्वयं शक्ति स्वरूपा देवी लक्ष्मी का रूप हो, क्योंकि देवी लक्ष्मी घर घर जाकर उसी घर में निवास करती हैं जो सच्चे मन से दूसरों का दर्द समझता हो। देवी लक्ष्मी कन्या रूप में हैं और हर घर की चौखट पर आती हैं। उन्हें खाली हाथ न जाने दें। कन्याओं को मिठाई अवश्य खिलाएं। देवी लक्ष्मी को मीठा प्रसाद बहुत प्रिय है। जो कोई भी इस दिन किसी कन्या का अपमान करता है उसे देवी लक्ष्मी के विरोध का सामना करना पड़ता है। अगर दिवाली पर आपका घर गंदा रहेगा तो देवी लक्ष्मी नाराज हो जाएंगी। इसीलिए घर की साफ सफाई करें और गंगा जल का छिड़काव करें। घर के मुख्य द्वार पर गंगा जल जरूर छिड़कना चाहिए, क्योंकि भक्तों, यही माता के आगमन का द्वार है। माता आपके घर आने वाली हैं, इसलिए माता रानी का लाल फूलों से स्वागत करें। इस दिन जो महिला लाल रंग के कपड़े पहनेगी उस पर मां लक्ष्मी की कृपा हमेशा बनी रहेगी। मां लक्ष्मी को लाल रंग की चीजें अधिक प्रिय हैं। शास्त्रों के अनुसार माना जाता है कि दिवाली के दिन किसी भी महिला को काले कपड़े नहीं पहनने चाहिए, इससे पति दरिद्र हो जाता है। धार्मिक शास्त्रों के अनुसार माना जाता है कि खासकर दिवाली के दिन सफाई करते समय उस दिन घर का कूड़ा कचरा बाहर न फेंके, वरना आप दरिद्र हो जाएंगे। घर का कूड़ा कचरा अगले दिन बाहर फेंक देना चाहिए। दोस्तों, अब हम आपको दिवाली पर किए जाने वाले ऐसे अचूक उपाय बताने जा रहे हैं जिन्हें अगर आप करेंगे तो आपकी सभी समस्याएं दूर हो जाएंगी। दोस्तों, विष्णु और लक्ष्मी को हाथी प्रिय हैं, इसीलिए घर में चांदी या सोने का हाथी ही रखना चाहिए। घर में चांदी का हाथी रखने से शांति आती है और यह राहु के किसी भी तरह के बुरे प्रभाव से बचाता है। भक्तों, पीली कौड़ी को देवी लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। कुछ सफेद कौड़ियों को केसर या हल्दी के घोल में भिगोकर लाल कपड़े में बांधकर घर की तिजोरी में रख दें। ये कौड़ियां देवी लक्ष्मी को आकर्षित करती हैं। दोस्तों, चांदी का एक छोटा सा घड़ा जिसमें आप तांबे, चांदी और पीतल के सिक्के रख सकते हैं, उसे गढ़वी कहते हैं। इसे घर की तिजोरी या किसी भी सुरक्षित स्थान पर रखने से धन और समृद्धि बढ़ती है। दिवाली की पूजा में इसकी भी पूजा की जाती है। भक्त एक कांसे या तांबे के घड़े में पानी भरकर उसमें कुछ आम के पत्ते डालते हैं और उसके मुंह पर एक नारियल रखते हैं। कलश पर रोली से स्वास्थ्य चिन्ह बनाया जाता है और उसके गले में मौली बांधी जाती है। दोस्तों, घर में हमेशा मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहे, इसके लिए हमें उनके सामने सात मुख वाला दीपक जलाना चाहिए।
दीपक में ही होना चाहिए। दिवाली के दिन ये काम जरूर करें। ऐसा भी कहा जाता है कि लक्ष्मी माता की मूर्ति के सामने नौ लय वाला घी का दीपक जलाने से शीघ्र धन लाभ होता है और आर्थिक मामलों में उन्नति होती है। मां लक्ष्मी के पूजा स्थल के पास रंगोली जरूर बनाएं। दिवाली की रात भक्त घर और आसपास खास जगहों पर दिए जलाते हैं। कहते हैं कि दिवाली की रात देवालय में गाय के शुद्ध घी का दीपक जलाना चाहिए। इससे कर्ज से मुक्ति मिलती है और आर्थिक परेशानियां दूर होती हैं। दीपावली की रात लक्ष्मी पूजा के समय दूसरा दिया जलाएं। तीसरा दिया तुलसी के पास जलाना चाहिए। चौथा दिया दरवाजे के बाहर रखना चाहिए। पीपल के पेड़ के नीचे पांचवां दिया जलाना चाहिए। छठा दिया पास के मंदिर में जलाना चाहिए। सातवां दिया कूड़ा रखने वाली जगह पर जलाना चाहिए। आठवां दिया बाथरूम में जलाना चाहिए। नौवां दिया मुंडेर पर जलाना चाहिए। दसवां दिया दीवारों पर जलाना चाहिए। ग्यारहवां दिया खिड़की पे जलाना चाहिए। बारहवां दिया छत पर और तेरहवां दिया किसी चौराहे पर जलाना चाहिए। दीपावली पर कुलदेवी या देवता, यम और पितरों के लिए भी दिए जलाए जाते हैं। लक्ष्मी भोग में दोस्तों, लक्ष्मी जी को मखाना और अनार, पान, सफेद और पीले रंग की मिठाई, चावल आदि बहुत पसंद है। जो भी व्यक्ति कम से कम ग्यारह शुक्रवार को मंदिर में लक्ष्मी जी को लाल फूल अर्पित कर यह भोग लगाता है तो उसके घर में हर तरह की शांति और समृद्धि बनी रहती है। किसी भी तरह से पैसों की कमी नहीं रहती है। पूजा के दौरान सोलह प्रकार की गुजिया चढ़ाई जाती है। आह्वान में पोला हरा चढ़ाया जाता है। इसके बाद चावल, बादाम, पिस्ता, खजूर, हल्दी, सुपारी, गेहूं और नारियल चढ़ाया जाता है। प्रसाद के रूप में केवड़े के फूल और अमरबेल चढ़ाएं। दोस्तों, मां लक्ष्मी की पूजा के समय पूजा की थाली में गोमती चक्र रखें और देवी मां की पूजा करें। पूजा के बाद गोमती चक्र को तिजोरी में रख दें। आपके घर में धन की वृद्धि होने लगेगी। इसी तरह हल्दी की गांठ, पीले जामुन और एकाक्षी नारियल पूजा की थाली में रखें और इसकी पूजा करें और बाद में इसे अपनी दिनचर्या में शामिल करें। कई बार लोग कड़ी मेहनत करने के बाद भी उतना पैसा नहीं कमा पाते जितना आप मेहनत करते हैं, और कड़ी मेहनत करने के बाद भी आपकी तिजोरी खाली रह जाती है। इसलिए इसे पूरे साल भरा रखने के लिए आपको धनतेरस और दिवाली के दिन विधि विधान से कुबेर यंत्र की पूजा करनी चाहिए। कुबेर देवता के मंत्र का कम से कम एक माला या दस बार जाप करना चाहिए। ग्यारहवीं वस्तु है सोने चांदी के आभूषण या सिक्के। अपनी क्षमता के अनुसार आपको इस दिन सोने चांदी के आभूषण या कोई भी चांदी की वस्तु खरीदनी चाहिए और उसकी पूजा भी करनी चाहिए।
अगर आप सक्षम नहीं हैं तो सोने चांदी के आभूषणों की जगह अगर आप इस दिन मिट्टी के बर्तन भी खरीद कर घर लाते हैं तो इससे भी पूरे साल आपके घर में खूब समृद्धि आएगी। ये तो सभी जानते हैं कि धनतेरस पर नए बर्तन खरीदे जाते हैं, लेकिन नए बर्तनों में भी आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि अगर आप इस दिन पीतल के बर्तन खरीदते हैं तो वो ज्यादा शुभ होते हैं। पुराने टूटे फूटे बर्तनों को बदलकर आप नए बर्तन भी खरीद सकते हैं। अगर कोई बर्तन खरीदने में सक्षम नहीं है तो उसे इस दिन सिर्फ पूजा से जुड़ी सामग्री ही खरीदकर घर आना चाहिए। ऐसा करने से भी आपको धन कुबेर देवता और मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। जिसकी क्षमता है वो इस दिन अपनी क्षमता के अनुसार कुछ भी खरीद सकता है, लेकिन बर्तनों में आपको लोहे का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इस दिन भूलकर भी लोहे के बर्तन नहीं खरीदने चाहिए। लोहे के बर्तन खरीदने से शनि दोष लगता है। शनि से जुड़ी परेशानियां आपके जीवन में, आपकी कुंडली में और आपके परिवार में आ सकती हैं। राहु और केतु ग्रह भी मजबूत हो जाते हैं। दोस्तों, धनतेरस के दिन आप धार्मिक पुस्तकें खरीद सकते हैं। अगर आप अब तक बताई गई सभी चीजें नहीं खरीद पाए हैं तो इस दिन अगर आप अपने घर में पूजा से जुड़ी कोई भी वस्तु खरीदते हैं तो आपको धनतेरस पर की गई पूजा का पुण्य जरूर मिलेगा। अगर आपको पूजा से जुड़ी कोई सामग्री जैसे रोली, अक्षत, कुमकुम, कलावा या कोई अन्य वस्तु जैसे लौंग, इलायची, पान, सुपारी, बताशा लाना है तो वह भी आप इस दिन खरीद सकते हैं। इसके अलावा पूरे सप्ताह पढ़ी जाने वाली व्रत कथाएं या कोई व्रत त्योहार जैसी धार्मिक पुस्तकें हैं और रामायण, महाभारत की पुस्तकें, और अगर आप पढ़ते हैं तो आप अपने घर में पुराण भी ला सकते हैं। पुराण घर लाने के बाद जब भी आपके पास समय हो तो आपको उसे खुद भी पढ़ना चाहिए और दूसरों को भी पढ़कर सुनाना चाहिए। अगर आप इनमें से कोई भी सामान खरीदते हैं तो आप अपने घर में पुराणों को भी ला सकते हैं। अगर आप इसे लाते हैं तो ऐसा कहा जाता है कि आपके घर में साल भर माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। आपको घर पर कभी भी कर्ज नहीं लेना पड़ेगा। आप जितना कमाते हैं उससे दुगना पैसा आपको मिलेगा। तो दोस्तों, अगर आप सच्चे हृदय से माता लक्ष्मी से प्यार करते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें जय माता लक्ष्मी। माता लक्ष्मी आपके घर में दौड़ी दौड़ी चली आएंगी। धन्यवाद।